नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel focus power पे। तो आज हम लेकर आए हैं BRO vehicle mechanic के ट्रेड टेस्ट की वीडियोस। तो कुछ वीडियोस आने वाली है आपके BRO vehicle mechanic के ट्रेड टेस्ट के लिए। तो किस तरीके से वहाँ पे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, क्या-क्या पार्ट्स रहते हैं वहाँ पे, तो उन सभी की पिक्चर वाइज आपको वीडियो के थ्रू हम आपको ट्रेड टेस्ट की तैयारी करवाने वाले हैं। तो ये क्लास नंबर फर्स्ट है, कुछ क्लासेस आने वाली है चार पांच क्लासेस में, या फिर ज़्यादा अगर आपका एग्ज़ाम थोड़ा डिले हो जाता है तो ज़्यादा वीडियोस के थ्रू आपको ट्रेड टेस्ट की तैयारी करवाई जाएगी। और motor mechanic vehicle, diesel mechanic trade के लिए आप किसी भी डिपार्टमेंट के ट्रेड टेस्ट देने जाते हो या स्किल टेस्ट देने जाते हो तो उसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो ये होने वाली है, तो लास्ट तक जरूर देखें इस वीडियो को। तो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप ये देख पा रहे होंगे, ये पार्ट दे, पार्ट देख पा रहे होंगे व्हीकल में। तो सबसे पहले आपको टूल ही आइडेंटिफाई पता होना चाहिए। तो ये क्या है, रिंग स्पैनर है, ये आपको पता होना चाहिए। फिर है ये डिस्क, डिस्क ब्रेक जो होते हैं उसके आगे की डिस्क है, ये वाला पार्ट जो है वो क्या है, डिस्क है। इस, इस पार्ट को हम कहते हैं कैलिपर, कैलिपर असेंबली। इसमें क्या होता है, पूरा कैलिपर जो होता है असेंबली इसी के अंदर जो ब्रेक होता है, डिस्क ब्रेक, डिस्क ब्रेक में जो ब्रेक पैड लगे रहते हैं वो सब किसमें, इसके अंदर ही फिट किए जाते हैं। और ये, ये है टाई रोड एंड, जो कि स्टेयरिंग होता है, स्टेयरिंग सिस्टम से बिलोंग करता है। तो ये हो गया नकल से रिलेटेड, इसको हम पूरे को नकल भी कहते हैं। नेक्स्ट सिलेंडर हेड, ये है सिलेंडर हेड की जो नीचे वाली फेसिंग है, जो सिलेंडर ब्लॉक की तरफ होती है वाली फेसिंग है। तो ये आप देख पा रहे होंगे ये फोर सिलेंडर इंजन का सिलेंडर हेड है और यहाँ पे दो वाल्व लगे हैं, एक वाल्व है इनलेट वाल्व और एक है एग्जॉस्ट वाल्व। तो आप, आपको काफ़ी बार एग्जाम में क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि इनलेट वाल्व बड़ा होता है या एग्जॉस्ट वाल्व बड़ा होता है। तो आपको ट्रेड टेस्ट में भी सेम क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बड़ा वाला वाल्व कौन सा है और छोटा वाला वाल्व कौन सा है। तो इस तरीके के क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है। तो आपको पता होना चाहिए जो बड़ा वाला वाल्व है वो होता है इनलेट वाल्व और जो छोटा वाला वाल्व है वो एग्जॉस्ट वाल्व, किसमें, सिलेंडर हेड में। तो सिलेंडर हेड कौन से मेटल का बना होता है, एल्यूमिनियम अलॉय का बना होता है। तो ये आपका सिलेंडर हेड है कंबशन चैम्बर वाली साइड से। सिलेंडर हेड और सिलेंडर ब्लॉक के बीच में गैस्केट लगी रहती है। इनलेट वाल्व बड़ा क्यों होता है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा एयर एंटर कर सके। नेक्स्ट पार्ट है पिस्टन। तो ये आप पिस्टन देख पा रहे होंगे, ये पिस्टन है, इसमें रिंग लगी हुई। तो ये आप देख पा रहे होंगे ऊपर की जो रिंग है ये है कंप्रेशन रिंग, और ये वाली जो रिंग है नीचे की जिसमें थोड़ा जाली टाइप की बनी हुई वो होती है ऑयल रिंग या ऑयल स्क्रैपर रिंग कहते हैं जिसको हम। फिर जो ये आप देख पा रहे होंगे ये कनेक्टिंग रोड जो फिट की जाती है पिस्टन के साथ वो यहाँ पे होती है। इसको हम पिस्टन बॉस कहते हैं, जिसमें हम पिस्टन पिन या रिस्ट पिन से, या जिसको हम गजन पिन भी कहते हैं, तीनों नाम एक ही के हैं, पिस्टन पिन, गजन पिन और रिस्ट पिन एक ही के नाम है, जिससे हम फिट करते हैं किसको, कनेक्टिंग रोड को पिस्टन के साथ। और ये आप रिंग देख पा रहे होंगे जो यूज़ में नहीं है, खराब रिंग है, निकाल के अलग रखी गई है। तो ये हो गया पिस्टन और ये होगी कनेक्टिंग रॉड। कनेक्टिंग रॉड कहाँ जुड़ेगी फिर? क्रैंक शाफ्ट में जुड़ेगी, आगे वो भी आपको बताएंगे। फिर आप एक इमेज ये देख पा रहे होंगे, इसमें दिखाया गया है आपको इस तरीके से अगर वहाँ पे रखा जाएगा, आपको आइडेंटिफाई करना कि ये कौन सा टाइप का मैनिफोल्ड है, इनलेट मैनिफोल्ड है या एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड है। तो आप देख के आइडेंटिफाई अगर कर पा रहे हैं तो वही आपको इसी तरीके से आपके ट्रेड एग्जाम में क्वेश्चन पूछने वाला। तो ये होता है इनलेट मैनिफोल्ड। अब किस तरीके से आइडेंटिफाई करोगे आपकी इनलेट मैनिफोल्ड है या एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड है, तो ये आपको पता होना चाहिए। तो सबसे पहले क्या है, आप मटेरियल से पता कर सकते हैं। तो जो इनलेट के इनलेट मैनिफोल्ड है उसका जो मटेरियल होते हैं थोड़े लाइट मटेरियल होते हैं, जैसे एल्यूमिनियम अलॉय हो गया, या फिर उसमें जो गैस्केट वगैरह होती है वो भी रबड़ रबड़ की गैस्केट से भी चल जाता है। और उसमें आप देख पा रहे होंगे इंजेक्टर वगैरह लगे होंगे, जैसे इस तरह इसमें लगा हुआ, तो ये क्या इंजेक्टर्स वगैरह लगे हुए हैं, क्योंकि ये क्या इनलेट मैनिफोल्ड के एंड में पेट्रोल इंजन में क्या करते हैं, स्प्रे कर देते हैं इनलेट मैनिफोल्ड में। तो इस तरीके से आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अब आपको एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड का भी आगे डायग्राम दिखाने वाला हूँ। तो उससे पहले आप ये देख पा रहे होंगे इस तरीके से आपके पास गियर बॉक्स रखा जाएगा, तो आपको पूछा जाएगा कि ये कौन सा डिवाइस है या कौन सा पार्ट है। तो ये क्या है, गियर बॉक्स है, ये आपको पता होना चाहिए। और ये क्या शिफ्ट है, और ये शिफ्ट ऑफ फॉर्क जिसको कहते हैं, जिससे हम गियर शिफ्ट कर सकते हैं। बाकी ये आपको पता ही होगा, ये गियर्स वगैरह गियर बॉक्स में तो होंगे ही। फिर नेक्स्ट चलते हैं नेक्स्ट पार्ट पे, ये आप देख पा रहे होंगे अलग अलग, तो ये सब क्या है, डिफरेंशियल है, जिसको हम फाइनल ड्राइव भी कहते हैं। डिफरेंशियल, डिफरेंशियल का काम क्या होता है, जब हम मोड़ मोड़ काट जब हम मोड़ करते हैं तो जो बाहर का व्हील होता है उसको ज़्यादा सप्लाई करता है पावर की, और अंदर वाले को कम सप्लाई करता है, क्योंकि बाहर वाले को ज़्यादा ट्रेवल करना पड़ता है। तो ये काम क्या ऑन करता है, डिफरेंशियल करता है। तो ये पार्ट कौन सा है, डिफरेंशियल है, बड़ा वाला जो ये आप देख पा रहे होंगे, जिसको हम क्राउन व्हील भी कहते हैं। नेक्स्ट पार्ट है सेल्फ स्टार्टिंग मोटर। तो ये क्या है, सेल्फ स्टार्टिंग मोटर है। तो क्या जब भी आप गाड़ी को स्टार्ट करते हैं तो किसके थ्रू करते हैं, सेल्फ स्टार्टिंग मोटर के थ्रू स्टार्ट करते हैं। तो ये है सेल्फ स्टार्टिंग मोटर। तो इसी तरीके से आपके थोड़ा ओल्ड पार्टी ज़्यादातर वहाँ पे होने वाले हैं, और थोड़ी बड़ी गाड़ी के इंजन होंगे, जैसे सिक्स सिलेंडर इंजन हो गया, ट्वेल्व सिलेंडर इंजन हो गया। तो इस तरीके से ट्रक के इंजन वहाँ पे होने वाले हैं आपके ट्रेड टेस्ट में। अब नेक्स्ट चलते हैं नेक्स्ट पार्ट की तरफ। अब आप ये अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, ये क्या है, ये आपको आइडेंटिफाई करना है, इसी तरीके से वहाँ पे रखा होगा। तो ये क्या है, ऊपर ये क्लच प्लेट है। क्या है, क्लच प्लेट है। तो ये आप नीचे देख पा रहे होंगे, ये है फ्लाई व्हील। तो आगे आपको फ्लाई व्हील थोड़ा अच्छे तरीके से दिखा दूंगा अगली इमेज में। तो आपको अभी ये आइडेंटिफाई करना है। तो ये क्या हो गया, क्लच प्लेट है।
नेक्स्ट पार्ट है, नेक्स्ट पार्ट को आइडेंटिफाई करना है। तो ये कौन सा पार्ट है, ये है इंटरकूलर। तो अब इंटरकूलर क्या काम करता है, जैसे कि जो कंप्रेस्ड एयर होती है टर्बोचार्जर के द्वारा, तो कम एयर को कंप्रेस करने से क्या हो जाता है, हवा गर्म हो जाती है, तो उसको ठंडे करने का क्या काम करता है, इंटरकूलर काम करता है। तो ये हो गया इंटरकूलर। नेक्स्ट आप ये देख पा रहे होंगे, ये है प्रेशर प्लेट, जिसको हम क्लच कवर भी कहते हैं, क्लच कवर प्लेट भी कहते हैं प्रेशर प्लेट को। तो होता क्या है, ये प्रेशर प्लेट माउंट किस पे रहती है, ये फ्लाई व्हील पे रहती है। ये आप फ्लाई व्हील देख पा रहे होंगे और ये बीच में ये है क्लच प्लेट। तो क्लच प्लेट किन किन दोनों के बीच में होती है, फ्लाई व्हील और क्लच कवर, यानी कि जिसको हम प्रेशर प्लेट भी कहते हैं, इन दोनों के बीच में लगी रहती है। और जो माउंट की जाती है प्रेशर प्लेट यानी कि क्लच कवर, वो किसमें, फ्लाई व्हील में की जाती है। और ये आप देख पा रहे होंगे ये जो दांते बने हुए, इसको हम क्या कहते हैं, फ्लाई व्हील रिंग गियर कहते हैं। इसी के साथ क्या होता है, स्टार्टिंग मोटर का जो पिनियन होता है वो मैश होता है। नेक्स्ट पार्ट पे चलते हैं। तो ये आप देख पा रहे होंगे इक्विपमेंट के टूल्स एवं इक्विपमेंट में ये भी पूछ सकते हैं। तो ये क्या है, टू पोस्ट लिफ्ट है, टू पोस्ट लिफ्ट है। इससे क्या करते हैं, हम गाड़ी को ऊपर उठा के गाड़ी का इंस्पेक्शन कर सकते हैं या गाड़ी में मेंटेनेंस का काम कर सकते हैं। नेक्स्ट है, तो ये आप यहाँ पे क्लियर देख पा रहे होंगे दोनों क्लच प्लेट और क्लच कवर यानी कि प्रेशर प्लेट। नेक्स्ट है, ये आप देख पा रहे होंगे ये जो मशीन है ये किस काम पे आती है, तो ये आती है व्हील बैलेंसिंग के काम पे आती है। तो जो व्हील बैलेंसिंग, व्हील क्या इम्बैलेंस हो जाता है, यानी कि एक तरफ से घिस गया है दूसरी तरफ से ओके, तो उस उस समय आपको क्या करना पड़ता है, व्हील आपका बबल करने लग जाता है गाड़ी में, तो उसी को बैलेंस करने के लिए इसमें टेस्टिंग किया जाता है। उसके बाद मशीन बताती है कि आपको कितने ग्राम का जो वेट है वो लगाना है, कौन सी साइड लगाना है, वो सब इसी व्हीकल में बताता है, जिससे कि टायर बैलेंस हो जाता है। तो ये है व्हील बैलेंसिंग की मशीन। नेक्स्ट है, ये आप इंजन देख पा रहे होंगे, ये कंप्लीट इंजन है। ये इसका नीचे ऑयल सम्प है, सेंटर में इंजन ब्लॉक है और ये ऊपर सिलेंडर हेड है। तो ये आप देख पा रहे होंगे सिलेंडर हेड इसका एल्यूमिनियम अलॉय का बना हुआ है और बाकी इंजेक्टर लगे हुए, तो इससे भी आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं। नेक्स्ट पार्ट है सिलेंडर हेड ही है, ऊपर से दिखाया गया है इमेज को। नेक्स्ट है, ये आप देख पा रहे होंगे टायर में, टायर को इसमें रिमूव किया जाता है और टायर को फिट करने के लिए मशीन बनाई गई है। तो इसमें क्या करेंगे, टायर को रिमूव करना और टायर को फिट करने की ये मशीन है, जिसमें आप इस तरीके से आप देख पा रहे होंगे ये होगा और ये इस तरीके से आप आइडेंटिफाई कर सकते हो। नेक्स्ट है रेडिएटर। तो ये आप देख पा रहे होंगे रेडिएटर है, किससे बना हुआ, एल्यूमिनियम का रेडिएटर है। और क्या होगा इसमें, कूलिंग होता है किसकी, रेडिएटर का जो कूलेंट होता है, रेडिएटर में कूलेंट होता है, उसको ठंडा करने का काम करता है रेडिएटर। तो Cooling Systems से ये रिलेटेड है। नेक्स्ट पार्ट है, सिलेंडर ब्लॉक। तो ये आप देख पा रहे होंगे cylinder block, engine cylinder block. तो ये ऊपर की तरफ से आपको डायग्राम दिखाया गया है, फोटो दिखाई गई है। ये बीच में आप देख पा रहे होंगे ये क्या है, पिस्टन है। अभी ये दोनों पिस्टन ऊपर है, टॉप डेड सेंटर की तरफ आ रहे हैं, और बाकी ये दोनों पिस्टन क्या हो रहा है, बॉटम डेड सेंटर की तरफ जा रहे हैं। तो ये हो गया पिस्टन, ये पिस्टन है, और ये जो पूरा होता है इसको हम क्या कहते हैं, सिलेंडर बोर कहते हैं। और इसके बीच में क्या, बिल्कुल ये यहाँ पे इसको हम कहते हैं cylinder liner, cylinder liner fit किए जाते हैं। आगे भी आपको बताएंगे किसी पार्ट में, अच्छे तरीके से होगा किसी फोटो में। यह है सिलेंडर हेड, जिसमें आप देख पा रहे होंगे डिसमेंटल किया गया है, इसमें वाल्व स्प्रिंग वगैरह लगी होगी, वाल्व स्टेम, तो ये वाल्व फिट किए जाते हैं। बाकी इसमें आप देख पा रहे होंगे इसमें वाल्व अभी फिट है, रिमूव नहीं किया गया है, और इसमें इसमें से वाल्व निकाल दिया गया है। नेक्स्ट पार्ट है ECM, इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल मॉड्यूल भी कहते हैं, या कहीं कहीं ECU भी कहते हैं, इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल यूनिट। तो ये क्या है, कम व्हीकल का दिमाग कहा जाता है। जैसे कंप्यूटर के दिमाग CPU को कहते हैं, उसी तरीके से गाड़ी के दिमाग को क्या कहा जाता है, ECM कहा जाता है, electronic control module. Next next part है, नेक्स्ट ये आप देख पा रहे होंगे ये फोटो गाड़ी के उस पर से ले, ले रखी है, जब क्लच हो गया तो वहाँ से है, तो ये क्लच प्लेट है, इसकी इसका जो रिप्लेसमेंट किया गया तो वहाँ से फोटो ली गई है। ये आगे का आप इस तरीके से देख पा रहे होंगे, ये राइट साइड वाला एक्सल की जो शाफ्ट है वो निकली गई निकाली गई है। बाकी इसमें ये आप एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड देख पा रहे होंगे, आगे की इमेज में इसको क्लियर दिखाता है। ये है बोनट, बोनट आप ओपन करोगे तो आपको सारे जो इंजन के पार्ट्स है वो आपको देखने को मिल जाएंगे। फिर है ये क्रैंक शाफ्ट, तो ये आप देख पा रहे होंगे ये इंजन ब्लॉक है, ये उल्टे करके रखा गया है, तो इसमें आप आइडेंटिफाई कर रहे होंगे तो ये होगी क्रैंक शाफ्ट। क्या चीज़ है, क्रैंक शाफ्ट। और जहाँ पे पिस्टन लगता है उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम कहते हैं क्रैंक पिन कहते हैं। तो ये आप क्रैंक शाफ्ट को देख पा रहे होंगे। अगर आपके एग्जाम में ट्रेड टेस्ट में पूछा जाता है तो आपको घबराना नहीं है, एकदम से पार्ट आप आराम से देख सकते हैं। फिर नेक्स्ट है ये सिलेंडर ब्लॉक है। फिर ये है रिकवरी रिसाइकल एंड रिचार्जिंग, तो ये एसी गैस को फील करने वाली मशीन है। नेक्स्ट है व्हील बैलेंसिंग मशीन है जो हम अभी डिस्कस कर चुके हैं। फिर ये अब आप देख पा रहे होंगे एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड, तो एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड को आप देख सकते हैं, आइडेंटिफाई कर सकते हैं। एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड में ज़्यादातर आपको बता दूं, अगर डिसमेंटल नहीं होगा तो एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड के ऊपर ये जो ऐसी इस तरीके से प्लेट लगी रहती है, क्योंकि जो एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड से क्या गर्म हवा आती है, वो जो हीट है वो आगे ऊपर कैबिन में ट्रांसफर ना हो डायरेक्टली, इस वजह से ये क्या प्लेट सी लगी होती है एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड पर। सेकंड है ये आप देख पा रहे होंगे ये सेंसर, कौन सा सेंसर है, O2 सेंसर है, जिसको हम कहते हैं ऑक्सीजन सेंसर, और दूसरा नाम इसका क्या है, लैम्डा सेंसर भी इसका नाम है।
तो एग्जामिनर आपको ट्रेड टेस्ट के टाइम कंफ्यूज कर सकता है अलग अलग नामों से। तो वो लैम्डा सेंसर भी बोल सकता है, ओ टू सेंसर भी बोल सकता है, ऑक्सीजन सेंसर भी बोल सकता है। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, आपको सभी पता होना चाहिए। और ये क्या है, एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड है आगे का, जो आगे धुआं जाएगा। यहाँ पे यहाँ पे क्या हो जाएगा, सारे सिलेंडर के एग्जॉस्ट गैसें एक साथ इकट्ठी होके फिर पाइप के थ्रू आगे चली जाती है। फिर नेक्स्ट चलते हैं, ये है रेडिएटर फैन। तो ये रेडिएटर फैन है। तो रेडिएटर फैन कब काम करता है, जब क्या जो टेम्परेचर है वो ज़्यादा हो जाता है और सर्कुलेशन शुरू हो जाता है, गर्म कूलेंट का रेडिएटर की तरफ आता है और ठंडा कूलेंट इंजन के ब्लॉक में जाता है। तो उस समय क्या फैन ओपन हो जाता है और क्या जो हवा का फ्लो है उसको तेज कर देता है। तो ये काम करता है रेडिएटर का फैन। नेक्स्ट है, तो ये आप देख पाएंगे इस तरीके से आपको दिखेगा ऑयल फिल्टर। तो ये कहाँ पे होगा, डीजल इंजन में इस तरीके से आपको ऑयल फिल्टर देखने को मिलेगा। अगर आप इसको ओपन करेंगे, यहाँ से ओपन करेंगे आप, तो इसमें आपको पेपर कार्टेज देखने को मिलेगी, जिसको आप चेंज कर सकते हैं, रिप्लेस कर सकते हैं, जिसको हम ऑयल फिल्टर कहते हैं डीजल इंजन का। नेक्स्ट ये टूल बॉक्स है और ये आप आपको रेडिएटर फैन डिस्कस कर चुके हैं हम। रेडिएटर फैन है, क्रैंक शाफ्ट है, टू पोस्ट लिफ्ट है। फिर ये आप देख पा रहे ये है अल्टरनेटर। क्या चीज़ है ये, ये कौन सा पार्ट है, अल्टरनेटर पार्ट है। बाकी ये है तो कंप्लीट इंजन, ऊपर हेड है, ब्लॉक है और संप है नीचे, लेकिन ये जो मेन आप देख पा रहे होंगे जो आपको ज़्यादातर इमेज में कवर हो रहा होगा, तो ये कौन सा है, अल्टरनेटर है। और ये अल्टरनेटर की पुली है जहाँ पे बेल्ट लगी होती है, जिससे कि अल्टरनेटर को भी ड्राइव मिलती है। नेक्स्ट पार्ट है, ये आप देख रहे होंगे इंजन की टाइमिंग वाली साइड है, यानी कि फ्रंट साइड। आपको पता होना चाहिए इंजन की फ्रंट साइड क्या होती है और रियर साइड क्या होती है। तो इंजन की जो फ्रंट साइड होती है उसको हम टाइमिंग साइड कहते हैं, और जो रियर साइड होती है वो फ्लाईव्हील वाली साइड को क्या कहते हैं हम, रियर साइड कहते हैं, जिस तरफ ट्रांसमिशन लगा रहता है, गियर बॉक्स लगा रहता है। तो ये आप देख पा रहे होंगे क्रैंक शाफ्ट पुली है, एसी कंप्रेसर की पुली है, अल्टरनेटर की पुली है, वाटर पंप की पुली है। तो ये आप इससे भी ढका गया है, तो इससे आप आइडेंटिफाई कर सकते हो। तो जो ये वी बेल्ट होती है इसी तरीके से यहाँ क्रॉस की जाती है ताकि सब चीज़ को ये ड्राइव मिल सके। नेक्स्ट है रेडिएटर है, रेडिएटर आपको बता चुके हैं। ये है बैटरी चार्जर, अगर बैटरी डिस्चार्ज होती है तो बैटरी को चार्ज किया जाता है। तो इस तरीके से आप अगर बीआरओ के ट्रेड टेस्ट के वर्कशॉप का जो एग्जाम होगा उसमें अगर वर्कशॉप में आपको इस तरीके से देखने को मिलता है, जैसे इस तरीके से क्लैंप सबसे मेन है, आप अगर इन इस तरीके से आपको क्लैंप देखने को मिल रहा है तो आपका डायरेक्ट जाता है कि आप ये क्या है, बैटरी चार्जर है। उसके बाद आप कंफर्म करने के लिए यहाँ भी देख सकते हो एम्पियर वोल्ट में जो दिया रहता है वो आप देख सकते हो, तो उससे भी आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो ये है बैटरी चार्जर।
और नेक्स्ट है जैक, जो कि आप सभी लोग जानते होंगे, जहाँ जो हैवी लिफ्ट नहीं हो, लिफ्ट नहीं होती है वहाँ पे इन्हीं जैक का यूज़ किया जाता है गाड़ियों को लिफ्ट करने के लिए, या फिर किसी ट्रैवल ट्रैवल करते टाइम अगर गाड़ी ख़राब हो जाती है, टायर चेंज करना होता है, तो इसी तरीके से जैक का यूज़ किया जाता है। तो ये थी आज की वीडियो। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इसी तरह की आपके ट्रेड टेस्ट की तैयारी आपके एग्जाम तक जरूर कराई जाएगी। डे बाय डे आपका एग्जाम में देखने को मिलेगा कि अगर आपके सामने इसी तरीके से पार्ट रखे जाएंगे तो किस तरीके से आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। चैनल के साथ जुड़े रहें। धन्यवाद।